Current Siksha YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं डेली करंट अफेयर्स का MCQ बेस्ड क्वेश्चन है। 2 जनवरी 2023 का जो करंट अफेयर्स है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है who become the new president of Brazil? Brazil के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इसका सही उत्तर है option number A, Lula da Silva. Lula da Silva जो है अभी ब्राजील के नए राष्ट्रपति बने हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। इसके पहले जो राष्ट्रपति थे उनका नाम था जेयर बोल्सोनारो। जेयर बोल्सोनारो जो थे इसके पहले राष्ट्रपति थे ब्राजील के, और अभी राष्ट्रपति ब्राजील के बने हैं, उनका नाम है लूला डा सिल्वा। आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा ब्राजील का कैपिटल क्या है। अगला क्वेश्चन है who become first Indian to win two medals at world blitz chess championship, यानी विश्व ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप में दो पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो सही उत्तर है option number D Koneru Humpy जो है यह भारत के चेस प्लेयर हैं और यह दो पदक जीतने वाले यह पहले भारतीय बने हैं विश्व ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप में। तो सही उत्तर हो जाएगा option number D Koneru Humpy. तीसरा नंबर क्वेश्चन है which state women's under 18 hockey team has won the Khelo India Youth Games 2022? किस राज्य की महिला अंडर 18 हॉकी टीम ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 जीता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C Haryana. Haryana की जो हॉकी वुमेन्स अंडर 18 टीम है उन्होंने खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का वह जीता है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हरियाणा। अगला है which state men's under 18 hockey team has won the Khelo India Youth Games 2022? किस राज्य की पुरुष अंडर 18 हॉकी टीम ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 जीता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए मध्य प्रदेश का जो पुरुषों का अंडर 18 हॉकी टीम है वह खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 को जीता है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मध्य प्रदेश। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। अगला है क्वेश्चन नंबर पांच, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी National Institute of Water and Sanitation has been inaugurated in which state? Doctor Shyama Prasad Mukherjee राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पश्चिम बंगाल। हाल ही में नरेंद्र मोदी जो है वह पश्चिम बंगाल में doctor Shyama Prasad Mukherjee National Institute of Water and Sanitation को इनॉग्रेट किए हैं। छठा नंबर क्वेश्चन है, Election Commission of India has developed a prototype of a remote electronic voting machine for which category of people? अभी हाल ही में भारत के चुनाव आयोग ने किस श्रेणी के लोगों के लिए रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का एक प्रोटोटाइप विकसित किया है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा option number B, domestic migrant workers, यानी घरेलू प्रवासी श्रमिक के लिए जो भारत के चुनाव आयोग है वह एक रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को विकसित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, which Indian armed force successfully test fired the extended range version of BrahMos air launched missile? किस भारतीय सशस्त्र बल ने ब्रह्मोस एयर लॉन्च मिसाइल के विस्तारित रेंज संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारतीय एयरफोर्स जो है वह ब्रह्मोस एयर लॉन्च मिसाइल को सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। अगला क्वेश्चन है, the Indian Army has handed over first ever three D printed house for soldiers at which city? भारतीय सेना जो है वह किस शहर में सैनिकों के लिए पहला थ्री डी मुद्रित घर सौंपा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अहमदाबाद। अहमदाबाद इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, recently Election Commission has announced delimitation of constituency in which state? हाल ही में चुनाव आयोग ने किस राज्य में निर्वाचन क्षेत्र के परिसीमन की घोषणा की है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, असम। जो इलेक्शन कमीशन है वह हाल ही में असम जो राज्य है वहां निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन की घोषणा की है। अगला क्वेश्चन है, fossil remains of 119 million year old beaked bird Confuciusornis Confuciusornis sifan were recently discovered in. 119 million वर्ष पुराने चोंच वाले पक्षी जो है कन्फ्यूशियसोर्निस सिफान के जीवाश्म अवशेष हाल ही में कहाँ खोजे गए थे?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चीन में जो है 119 साल पुराना एक जीवाश्म मिला है जो कि चोंच वाले पक्षी है, कन्फ्यूशियसोनिस सिफान है। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, यह जो पक्षी है इसका जो है फॉसिल फ्यूल्स मिला है, 119 मिलियन वर्ष पुराना है। अगला है which state celebrated 160th death anniversary of freedom fighter U Kiang Nangbah. किस राज्य ने स्वतंत्रता सेनानी है यू कियांग नागबाह की 160वीं पुण्यतिथि मनाई है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मेघालय जो राज्य है वह यहाँ के जो स्वतंत्रता सेनानी थे यू कियांग नागबाह, इनकी यह 160वीं पुण्यतिथि मनाई है। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी मेघालय। अगला क्वेश्चन है, in which place a new species of bush tomato christened Gairarnuvan bush tomato was discovered. किस स्थान पर झाड़ी टमाटर की एक नई प्रजाति है जिसका नाम है गैरारनुवन बुश टमाटर की खोज की गई थी? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऑस्ट्रेलिया में जो है यह एक नए प्रजाति का टमाटर जो है इसका खोज किया गया था। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है Kirit Parikh committee which was seen in the news is associated with which sector. जो किरीट पारिख समिति है जो अभी खबर में रही थी वह जो है किस क्षेत्र से जुड़ी हुई है? तो सही उत्तर इसका है ऑप्शन नंबर बी, यह जो है जो गैस मूल्य का निर्धारण जो किया जाता है इससे यह रिलेटेड है कमिटी समिति जिसका नाम है किरीट पारिख समिति। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गैस मूल्य निर्धारण से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन है which company has won the bid for the renovation of Dharavi the second largest slum colony in Asia. किस कंपनी ने एशिया की दूसरी सबसे बड़ी झुग्गी बस्ती धारावी के नवीनीकरण के लिए बोली जीती है? इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, Adani property जो है वह धारावी जो झुग्गी बस्ती है मुंबई में, इसके लिए जो इसके नवीनीकरण के लिए बोली जीती है। तो सही उत्तर हो जाएगा option number A, Adani property. अब हम लोग जो कल का जो क्वेश्चन दिए थे उसका हम लोग सॉल्यूशन देख लेते हैं। कल का था क्वेश्चन, कल का क्वेश्चन था सुबनसिरी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए है सुबनसिरी जो है वह ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। तो इसका क्या होगा, ऑप्शन ए जो होगा सही होगा, ब्रह्मपुत्र रिवर। कमेंट सेक्शन में दो का कमेंट सही था। और जो और नदी है जो ब्रह्मपुत्रा की सहायक है वह है मानस, बेकी, सोंकोस, एई, धनसिरी, बोरगोंग, बोरगोंग। यह जो कुछ नदियां हैं वह ब्रह्मपुत्रा जो नदी है उसकी सहायक नदी है। आज का क्वेश्चन है, what is added to make natural rubber hard, यानी प्राकृतिक रबर को कठोर बनाने के लिए क्या जोड़ा जाता है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।